हेलो बच्चों, तो देखिए आज हम प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो के बारे में पढ़ेंगे कि प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो अर्थात AC generator क्या होता है। तो देखिए इसमें हमने इसका एक 3D एनीमेशन तैयार किया है। इसमें ये जो घूमने वाला भाग आपको दिखाई दे रहा है यह कुंडली है, जिसको हम आर्मेचर भी कहते हैं। ये रेड कलर और ब्लू कलर में दिखाई दे रहा है, इसको क्षेत्र चुंबक अर्थात फील्ड मैग्नेट कहते हैं। और ये टरबाइन जो दिखाई दे रहा है इसकी सहायता से इस कुंडली को घुमाया जाता है। इसमें जो रेड कलर में हाईलाइट हो रहा है जो रिंग, इनको हम बोलते हैं सर्पी वलय। ये सर्पी वलय जो हैं वो कुंडली से कनेक्ट रहते हैं, ये कुंडली को स्पर्श करते रहते हैं और ये कुंडली के साथ साथ घूमते नहीं हैं। इसमें ये जो रेड कलर हाईलाइट हुआ है इनको ब्रुश बोलते हैं और इन ब्रुशों की सहायता से बाह्य परिपथ को जोड़ा जाता है, जैसे कि इसमें गैल्वेनोमीटर को जोड़ा गया है। जब कुंडली क्षेत्र चुंबकों के बीच में घूमती है तो कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन होता है, जिससे कुंडली के सिरों पर विद्युत वाहक बल प्रेरित होता है और यदि परिपथ बंद है तो विद्युत धारा प्रवाहित होती है। इसमें ये एक क्षेत्र मैग्नेट जो आपको दिखाई दे रहा है एन और एस है। चुंबकीय बल रेखाएं एन सिरे से एस की तरफ जा रही हैं, जैसा कि आपको इस चित्र में दिखाई दे रहा है। चुंबकीय फ्लक्स का फॉर्मूला होता है फाई बराबर बी ए कॉस थीटा। यहाँ बी का मतलब है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, ए का मतलब है कुंडली का क्षेत्रफल और थीटा का मतलब है क्षेत्रफल और चुंबकीय क्षेत्र के बीच का कोण। जैसे जैसे कुंडली घूमती है यह कोण चेंज होता है, जिसके कारण चुंबकीय फ्लक्स बदलता है। ये जो पूरा सिस्टम आपको दिखाई दे रहा है इसमें आयताकार कुंडली है और यह कुंडली इस गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट है। यह कुंडली जब घूमती है तो ये कुंडली इन सर्पी वलयों को स्पर्श करती रहती है और सर्पी वलय ब्रुश से कनेक्ट रहते हैं और ब्रुश का संबंध बाह्य परिपथ से होता है। देखिए जैसे जैसे कुंडली क्षेत्र चुंबकों के मध्य घूम रही है, कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन हो रहा है। जब कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो कुंडली के सिरों पर विद्युत वाहक बल प्रेरित होता है और यदि परिपथ बंद है तो विद्युत धारा प्रवाहित होती है। विद्युत धारा की दिशा क्या होती है? फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम से डिसाइड होती है।
जैसे जैसे कुंडली घूम रही है, गैल्वेनोमीटर में सुई का जो डिफ्लेक्शन है वो आपको दिखाई दे रहा है। सुई का डिफ्लेक्शन धारा को प्रदर्शित कर रहा है कि परिपथ में धारा बह रही है और इसकी दिशा क्या है। कुंडली जब पूरा एक चक्र घूमती है तो आधे चक्र में धारा एक डायरेक्शन में प्रवाहित होती है और शेष आधे चक्र में एक डायरेक्शन में प्रवाहित होती है। यह जो ग्राफ आपको दिखाई दे रहा है, यह ग्राफ इस बात को बता रहा है कि आधे चक्र में धारा एक दिशा में है और शेष आधे अर्ध चक्र में धारा विपरीत दिशा में प्रवाहित हो रही है। तो इस तरह आप प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो को 3D एनीमेशन की सहायता से समझ सकते हैं। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब।